किसान और सरकार के बीच बैठक अभी चल रही है। बैठक विज्ञान भवन में चल रही है। किसान और सरकार के बीच ये अहम बैठक है। किसान सरकार के बीच सातवें दौर की बैठक है, यानी सातवीं वार्ता है ये। कृषि मंत्री के साथ किसान नेताओं की बातचीत हो रही है। सरकार और 40 किसान संगठनों के बीच इस वक्त वार्तालाप हो रही है। विज्ञान भवन के बाहर भारी सुरक्षा व्यवस्था लगा दी गई है और एहतियातन धारा 144 लागू कर दी गई है। जो अंदर से खबर आ रही है विज्ञान भवन के भीतर से, किसान अपनी बात पर अड़े हैं, यानी किसान इस पर एकमत हैं सभी संगठन के किसान कि ये कानून जो पास हुआ है वो वापस लेना चाहिए सरकार को। इस बात पर अड़े हुए ये हमारे सोर्सेज बता रहे हैं। चूंकि 40 संगठन के किसान सरकार से सीधे वार्तालाप कर रहे हैं विज्ञान भवन के अंदर, और जो हमारे सोर्सेज हैं वो हमें ये बता रहे हैं कि इसी बात पर आकर बात टिक गई है कि इस कानून को वापस लेना चाहिए सरकार को। इसमें अमेंडमेंट यानी संशोधन के लिए किसान तैयार नहीं है, वो नहीं चाहते हैं कि इन तीनों कानून में संशोधन हो। और एक हमारे सोर्सेस ये भी हमें बता रहे हैं, ये भी जानकारी हमें दे रहे हैं कि सरकार भी इस कानून को वापस लेने के मूड में बिल्कुल भी नहीं है। सरकार कन्विंस करने की कोशिश कर रही है, किसानों को समझाने की कोशिश कर रही है। कितनी देर हो गए रवि सर्राफ किसान संगठन और सरकार के बीच वार्तालाप को, और क्या कुछ जानकारी आपको मिली है? चूंकि आप लोग वहां लगातार डटे हुए हैं, पल पल की खबर आप Bharat Samachar के जरिए UTTAR PRADESH को और देश को पहुंचाने का काम कर रहे हैं।
बिल्कुल राहुल, देखिए 30 मिनट से ज़्यादा वक्त हो चुका है। किसान संगठन के नेता और केंद्रीय मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर और कृषि मंत्री के तमाम अधिकारियों के बीच में बैठक जारी है। हालांकि सरकार की ओर से अभी जो तमाम जो अधिकारी हैं कृषि मंत्रालय के, वो अपनी बात रख रहे हैं, क्योंकि देखिए खत का पहले दौर चला था, जब बैठक शुरू होनी थी उससे पहले खत था और किसानों की तरफ से कहा था खुले मन से और खुले दिल से सरकार बातचीत करे। फिर सरकार की ओर से भी जवाब दिया कि खुले मन से और खुले दिल से सरकार जो है किसानों के साथ बातचीत करना चाहती है। तो फिलहाल जो है मंत्रालय के अधिकारी जो है वो ब्रीफ कर रहे हैं और सरकार की पूरी कोशिश है, जैसा कि आपने बताया कि हमारे तमाम सूत्र ये बता रहे हैं कि सरकार ये चाहती है कि बीच का रास्ता हो और सरकार किसानों को लगातार समझाने में जुटी हुई है। हालांकि बैठक से पहले तमाम नेताओं से हमने बातचीत की, चाहे वो राकेश टिकैत हो या पंजाब किसान फेडरेशन के नेता हों, उन तमाम नेताओं ने कहा कि जब तक तीनों कानून रद्द नहीं हो तब तक लोग इसी तरह Delhi के दहलीज पर डटे रहेंगे और ज्यादा धारदार इस तमाम आंदोलन को और ज्यादा धारदार और तेज करने की कोशिश करेंगे, क्योंकि और राज्यों से लगातार कई किसान नेताओं ने जिक्र किया बिहार का कि बिहार में भी किसान अब उग्र हो चुके हैं, वहां पर निकाला गया, वहां पर भी प्रदर्शन किया गया। तो ऐसे में बिहार हो, UTTAR PRADESH हो, मध्य प्रदेश हो, राजस्थान हो, वहां किसान जो है नए में नए वर्ष के बाद Delhi कूच करेंगे और घेरने की कोशिश करेंगे। राकेश टिकैत ने कहा कि 26 जनवरी तक की उनकी पूरी तैयारी, 26 जनवरी में परेड में शामिल होंगे और परेड देखकर ही यहाँ से जाएंगे।
एक चीज ये भी रवि सर्राफ, मैं आपके जरिए UTTAR PRADESH को बताना चाहूंगा और देश को बताना चाहूंगा कि इसमें केंद्र सरकार का प्रतिनिधित्व कौन कर रहा है इस बैठक में।
तो किसान जो तमाम नेता हैं वो अपने, राहुल देखिए, केंद्र सरकार के प्रतिनिधित्व की बात करें तो केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर खुद अगुवाई बैठक की। कृषि मंत्रालय के तमाम अधिकारी जो हैं वो किसानों को ब्रीफ कर रहे हैं, बातचीत और अपनी पूरी बात रख रहे हैं और कृषि बिल के फायदे जो हैं फिलहाल किसानों को जो केंद्रीय मंत्री के अधिकारी हैं वो समझा रहे हैं। उसके बाद केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर किसानों से बातचीत करेंगे, वो अपनी पूरी बात जो है किसानों के सामने रखेंगे।
एक चीज और रवि सर्राफ, मैं एक चीज और आपसे जानना चाहूंगा कि क्या इस बैठक से पहले केंद्र सरकार की तरफ से कोई डॉक्यूमेंट्री या कोई शॉर्ट फिल्म दिखाई गई है किसानों को?
फिर दूसरी दौर करें राहुल, तीसरी दौर की बैठक की बात करें तो डॉक्यूमेंट्री फिल्म बिल्कुल दिखाई गई थी। डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाया गया था जिसमें इन तीनों कानून के फायदे जो हैं वो गिनाए गए थे, तीनों कानून के बारे में बताया गया था और जानकारी दिया गया था डॉक्यूमेंट्री के जरिए कि कितना लाभकारी हो सकता है ये जो तीनों कानून है, किसानों के जीवन में कितना लाभकारी हो सकता है और किसानों को कितना फायदा मिल सकता है आने वाले समय में। डॉक्यूमेंट्री मूवी पहले ही दिखा दी गई है। फिलहाल जो है कृषि मंत्रालय के अधिकारी वो ब्रीफ कर रहे हैं। खत की जो बातचीत हुई थी, खुले मन की खुले दिल की जो बातचीत की गई थी, उस लिहाज से जो है तमाम अधिकारी जो है फिलहाल अपनी बात रख रहे हैं। उसके बाद केंद्रीय कृषि मंत्री नरेंद्र सिंह तोमर बात रखेंगे और फिर किसानों की तरफ से एक एक करके बात सुनी जाएगी कि वो कृषि मंत्रालय के अधिकारियों, कृषि मंत्रालय की तरफ से जो प्रस्ताव रखा जा रहा है उससे कितने खुश हैं या नाखुश हैं। पर किसानों की रणनीति की अगर राहुल बात करें तो रणनीति बिल्कुल साफ है और किसान नेताओं ने बिल्कुल साफ कर दिया है कि जब तक
तकरीबन कितने संगठन के किसान नेता यहां पर मौजूद हैं पिछले आधे घंटे से?
देखिए 33 से ज्यादा संगठन के जो नेता हैं वो फिलहाल विज्ञान भवन में राहुल मौजूद हैं। और UTTAR PRADESH की खासतौर पर बात करें तो राकेश टिकैत गाजीपुर बॉर्डर की जो अगुवाई कर रहे हैं, UTTAR PRADESH किसानों की जो अगुवाई कर रहे हैं वो फिलहाल मौजूद हैं। और देखिए विज्ञान भवन की एक बार फिर से तस्वीरें दिखाते हैं राहुल। देखिए मीडिया का एक बड़ा जमावड़ा जो है विज्ञान भवन के बाहर है और लगातार सबकी नजरें टिकी हुई है। विज्ञान भवन जाने वाले रास्ते को देखिए बंद कर दिया गया है, लागू कर दिया गया था, तो यहाँ पे प्रदर्शन करने की भी अनुमति नहीं है। पर ऐसे में गुरुद्वारा सिख कमेटी के कुछ लोग यहाँ पहुंचे थे प्रदर्शन करने के लिए, उनसे भी हमने बातचीत की। उन्होंने साफ कहा कि किसानों के दर्द को वो समझ रहे हैं, लगातार किसान जो है वो उग्र हैं और इस सर्द रातों में, सर्द दिनों में वो Delhi की दहलीज यानी कि बॉर्डर पे वो लगातार बने हुए हैं और उनकी जानें जा रही है। तो ऐसे में वो अपनी बात रखने यहाँ पहुंचे थे और सरकार को कहने आए थे कि गुरुद्वारे में भी लगातार अरदास किया जा रहा है इस मामले को लेकर और वो कोशिश कर रहे हैं कि सरकार।
बहुत शुक्रिया रवि सर्राफ इस पूरी जानकारी के लिए। तकरीबन 35 मिनट।